आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है USB ports को लेकर। तो USB port को किस तरह हम अपडेट या अपग्रेड कर सकते हैं या इसके drivers को डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं ताकि USB hardware की जो परफॉर्मेंस है वो बेहतर बनाई जा सके। तो चलें वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने स्टार्ट के बटन पर राइट क्लिक करना है और टॉप पर फाइंड करेंगे डिवाइस मैनेजर। तो जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये बॉक्स हमारे पास अपीयर होगा। बॉटम में हमने फाइंड करना है universal serial bus और बॉटम में फाइंड करेंगे USB root hub, यानी कि universal serial root hub, इसको हमने फाइंड करना है। यहाँ पर मेरे पास दो हैं, आपके पास दो से ज़्यादा भी हो सकती हैं। इसको आपने वन बाय वन करके अपडेट अपग्रेड करना है। तो राइट क्लिक करके अपडेट ड्राइवर करेंगे। तो जैसे ही अपडेट ड्राइवर करेंगे इसका बॉक्स कुछ इस तरह से अपीयर होगा। बॉटम में हमने फाइंड करना है browse my computer for drivers और इसके बाद let me pick कर देंगे। शो कंपैटिबल हार्डवेयर, इसका बॉक्स कुछ इस तरह से अपीयर होगा। नेक्स्ट करेंगे। इंस्टॉलिंग ड्राइवर, इसका ड्राइवर इंस्टॉल हो जाएगा और हमारे जो हार्डवेयर हैं वो सही तरह से वर्क करेंगे। यहाँ पर हम देख सकते हैं न्यू वॉल्यूम डी, यानी कि यूएसबी मेरी यहाँ पर इंसर्ट है तो इसका ड्राइवर इंस्टॉल हो चुका है। तो ये सिंपल सा मेथड है। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इसके बाद सेकंड USB root hub, इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे, अपडेट ड्राइवर करेंगे और बॉटम में फाइंड करेंगे browse my computer for driver, let me pick, show compatible hardware, इसको भी नेक्स्ट कर देंगे। इंस्टॉलिंग ड्राइवर, यानी कि जो ड्राइवर है वो अपडेट अपग्रेड हो चुका है। इसके बाद इस बॉक्स को क्लोज करेंगे और चंद सेकंड वेट करेंगे। तो जैसे ही हम ये प्रोसेस कर लेंगे, इन तमाम बॉक्स को यहाँ से क्लोज करेंगे। यहाँ पर एक ही बॉक्स है, इसको क्लोज कर देंगे और स्टार्ट के बटन पर क्लिक करेंगे और पावर पर रीस्टार्ट कर देंगे, यानी कि रीस्टार्ट विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम।